नमस्कार, मैं हूं विद्यासागर। स्वागत है आप सभी का AIPPA में। AIPPA यानी All India Progressive Politics Association. दरअसल इस मंच के जरिए लगातार हमारी कोशिश है कि हर गांव की समस्याओं को आप तक पहुंचाएं और इसी कड़ी में फाफामऊ विधानसभा के इस वक्त फतुपुर में हम मौजूद हैं इस पंचायत में, और वहाँ के लोग काफ़ी संख्या में इस वक्त हमारे साथ हैं। आखिरकार वो क्या कुछ चाहते हैं विधानसभा चुनाव को लेकर, अपने जनप्रतिनिधि को लेकर या व्यक्तिगत समस्याओं को लेकर, किसानी को लेकर, इन तमाम मुद्दों को लेकर हम इन सब से जानते हैं कि आखिरकार ये क्या चाह रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है, आपका नाम बताइए।
राम किशोर यादव, पूर्व प्रमुख, पूर्व जिला पंचायत सदस्य।
जी, आप बताइए कि इस गांव में क्या समस्याएं हैं?
इस गांव में समस्या एक तो यहाँ पर जानवरों चराने की समस्या है, किसान परेशान है। रात भी ताकता है, दिन में ताकता है, कितना ताके, इसके लिए कोई फुर्सा हाल नहीं है। एक समस्या हो गई। यहाँ पर बुआई टाइम में खाद की बहुत बड़ी समस्या हो गई थी। खाद लोगों को मिल नहीं रही थी, पैसा देने की। खाद का भाव ये था कि सत्रह सौ अठारह सौ रुपया तक लोग खाद खरीदे थे ब्लैक डीएपी खाद। और यूरिया भी तो जो नकली मिलती थी, असली नहीं मिलती थी। यूरिया लोगों ने डाल के बोया और वो काम नहीं कर रहा है कतई। ये ये मेन समस्या, बहुत बड़ी समस्या है किसानों की।
यानी गांव में अभी जो मेन समस्या है वो किसानी को लेकर है। आप अपना नाम बताएं।
मसूद अहमद, पूर्व प्रधान।
पूर्व प्रधान।
हाँ।
तो आप प्रधान रहे हैं।
यहाँ सबसे बड़ी समस्या ये है जो किसानी तो महंगी खाद सब मिल ही रही है, यहाँ पर नीलगाय और जंगली सुअर बहुत ज़्यादा हैं। लोग घर ताके कि खेत ताके सब उजाड़ के बहा दे रहे हैं। आलू लगे बगैर जाल के बगैर तार के बचती नहीं, पूरी फसल बर्बाद है।
यानी किसान जो है खून पसीना बहाकर खेत में मेहनत करते हैं और एक ही दिन में सब बर्बाद हो
हाँ, बर्बाद एक दिन में पूरा बर्बाद हो जाता है। मेन समस्या इससे।
और और सड़क वड़क सब आपके, आप प्रधान रहे हैं खुद, तो गांव में जो सड़क बनाने का काम है या नाले का, ये सब सब दुरुस्त?
हाँ, कुछ है कुछ नहीं है, कुछ जगह नहीं किया, बाद में हम हट गए।
वाला बोल दिया था पानी वाली टंकी के लिए पानी आज तक नहीं आ रहा है।
हाँ हाँ, पा, पानी टंकी के लिए आज तक नहीं आया।
यहाँ पर पानी टंकी यहाँ से करीब तीन किलोमीटर दूरी पर है। अब पाइप यहाँ फैल गया था और रास्ता बनी जो खराब हो गई, पानी आज तक नहीं आया। आज तक पानी यहाँ नहीं आया इस गांव तक।
सबसे पाँच पाँच सौ रुपया सबसे ले लिए पाँच पाँच सौ पाँच पाँच
सब बड़ी समस्या है। और लोग और लोग पैसा पहले जमा कर दिए हैं, लाइसेंस पहले ले लिए।
अच्छा, मतलब पानी के लिए पाइपलाइन बिछ गई, पैसे जमा हो गए, रोड खुद गए, पानी नहीं आया।
पानी नहीं आ सका, पानी नहीं आ सका। हाँ हाँ हाँ, वो लाइन कट गई फिर।
अच्छा, यानी पैसे सब आप लोग देते। अच्छा, तो ये समस्याएं हैं।
हाँ।
ये इस वक्त जहां पर हम मौजूद हैं ये फाफामऊ विधानसभा है और यहाँ के लोगों की राय को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। आपका क्या नाम है?
रामानंद।
क्या करते हैं?
पहले सर्विस करते थे, रिटायर हो गए, बैठे हैं घर पे, तबीयत ठीक नहीं रहती।
अच्छा अच्छा, तो अभी घर पे ही रहना हो।
हाँ, घर पे रहते हैं।
क्या माहौल है यहाँ?
ठीक है, हाँ ठीक है।
मतलब राजनीतिक रूप से लोग क्या बात कर रहे
राजनीतिक से अब जो काम का होगा वही को दिया जाएगा, वही को बढ़ाया जाएगा। और तो बाकी इनको दस साल देख लिया गया, ये तो कुछ नहीं कर पाए ना कर पाएंगे।
हमारा नाम रामाधार रामाधार मौर्य।
हैं? क्या करते हैं?
किसानी करते हैं अपने पास।
किसानी सब ठीक चल रहा है?
हाँ बस और कुछ नहीं। खेती है थोड़ा वही वही में अपन लगे और लड़के उड़के नहीं हैं दो प्राणी हैं अपना खाते कमाते हैं उसी में। हाँ और यहाँ का रवैया सब ठीक है कोनो परेशानी नहीं है।
अच्छा, मौजूदा जो सरकार है उसे
हाँ हाँ हम खुश हैं।
अच्छा अच्छा, नहीं लेकिन तो फिर भी कोई समस्या, जैसे लोग कह रहे हैं खाद की समस्याएं हैं, किसानी की समस्याएं हैं।
हाँ। अरे हाँ अभी तो जौन हो होबई करी सभी के ऊपर है तो सभी को कही तो वह हम हम है ही।
अच्छा अच्छा,
हाँ हाँ साथे में तो हम हो गई भाई जौन गाँव देश करी सब वो सब ठीक है। हाँ तो नहीं साथे तो हम हो।
ठीक है, लगातार लोग हैं। अब आप अपना नाम बताइए, क्या करते हैं?
नंदलाल यादव। किसानी और हाँ।
सब क्या कोई दिक्कत?
बहुत करारा दिक्कत है। सब परेशानी पूरे के पूरे है। ये सरकार जितनी हो सके जल्दी गोल हो जाए तो हम खुशी है।
कहते हैं नील गाय सुअर।
किसानी कारोबार।
किसानी करते हैं आप?
किसानी।
तो क्या इस गांव के लोग देख, मैं तो देख रहा हूँ इस गांव में विकास भी हो रहा है, लोग बहुत खुशहाल हैं, बैठ के चाय पी रहे हैं, क्या दिक्कत?
क्या विकास हो रहा है यहाँ पर? पूरा जानवर वानवर सब चट डावत है, जितना लीलगाय चरत यहाँ खेती नहीं हो देत।
मेन जो समस्या है वो गाय को लेकर है, जो किसानी नील गाय।
नहीं, लीलगाय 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 बस जानवर जो है सुअर जो है वो बहुत ज़्यादा काल आलू के लोग के नुकसान पूरा कर डावत है।
अच्छा अच्छा, आपका क्या नाम है?
जी सैरुद्दीन।
क्या करते हो आप?
किसानी काम है।
किसानी करते हैं, तो सबको वही सेम समस्या है।
हाँ। सब वही सेम है।
सेम समस्या। कुल मिलाकर ये कि इस गांव की जो सबसे जो प्रमुख समस्या है वो यही कि नील गाय और जंगली सुअर से लोग परेशान हैं। लोग बहुत मेहनत करते हैं खेती में, किसानी में, लेकिन अगर उनका फसल को बर्बाद कर दे या फिर चढ़ जाए तो निश्चित तौर पर उन्हें तकलीफ होती है। और खाद को लेकर भी ये लोग कह रहे हैं कि खाद की किल्लत इस वक्त रही है और जगह-जगह लगातार इस तरह की खबरें आती थी कि खाद की, खाद एकदम मिल ही नहीं रही है, यानी पैसे देने के बावजूद भी खाद की किल्लत रही। और यही वजह रहा कि इस वक्त पूरे uttar pradesh में, खासकर जिस विधानसभा में अगर मैं जा रहा हूँ, वहाँ किसान सबसे जो, आ, जो बड़ी वजह बता रही है, यानी कि किसानी में समस्याओं को लेकर वही खाद और आवारा पशुओं से परेशान। चलिए, लगातार हमारी यही कोशिश है कि अलग-अलग विधानसभा में, अलग-अलग पंचायत में जाकर लोगों की समस्याओं को समझें, लोगों के दिल दिमाग को समझें और जाति और धर्म से ऊपर उठकर एक इंसानियत की राजनीति कैसे हो, समाज में प्रग-, प्रगति कैसे हो, प्रोग्रेस कैसे हो, पॉलिटिकल यानी progressive politics कैसे हो, इन तमाम चीज़ों को लेकर लगातार हमारी कोशिश है। ये कोशिश लगातार जारी रहेगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो आप ज़रूर इसे लाइक करें, शेयर करें और आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी बातें भी लिखें। धन्यवाद।